रभीना, अब उन्डा साड़ा हालिता कौन लाइन है? रादा एक वाज गया है मैंने ना पूछा था उससे, वो कहते हैं वो ना राद को इस टाइम बैट के पड़ते है सही गाले, उन्डा साड़ा बड़ा मेन ती है, का नोईने साड़ा ना रोशन करना है इंशाला, इंशाला हो गई वो जिजजा साहिबान का कहना है के पटवारी रोएं पिट्टे चीके मारें इनसाफ तो हो के रहेगा पिंड़ा गर किया से असलता है अई थे जिए हार दुझा बंदा साथ जिए प्याज साफ मुझे अपने बेटे की बड़ी फिकर है बिलाल बहुत भूला है सिनियर भाई के है और आप से तीन कमरों में मास्थ को रहें प्यार के रहेंगे है अचिक आध इस अधिक आधि क कासरां है रहा है बंध तूप्ढ़ा रहें था पागल सा बंदधा है तूम महत में कह रहा है इसको मार छड़ दे असमानू, यहां जाके पड़ी आदकार है, बड़े पर आनू मेखें गदी, ओदे बरगा बाने जाएंके बाजी शी गुप्ता, ता नुपता है, शेहाना मुंडा ना नशेते लग गया जी वो जड़ा होस्टल हों दाशी, हान जी हाईनी पेणान लादा शुकर है, मेरे मुंडे ने ते कदी सिगरेट नो हाथ भी नही लाया रबीना, जी रियासाब, मैं एक जरूरी गाले करनी है, मैंने ना जरा बलाल्दा नंबर के मुलाके देंगा जो नहीं नहीं, अभी तो वो कॉलेज गया होगा, अभी ना कॉल करें उसे, वापस आएगा तो आपसे बात कराती हूं उसकी, माशाला बड़ा ही रेगलर बेटा है हमारा असाम लेकुम आप जी, वालेकुम असलाम बेटा माशाला आपकी बेटी बहुत सब्सक्राइब के वाली है कि माशन का बहुत सब्सक्राइब के लुझत वेहले ही, तेनु मैं के ना सा, ना का अल्ला अपने मुड़े नो ऊस्टेल, नहीं नहीं, मेरा बेटा ऐसा नहीं है, वो तो बड़ा शरीफ है, किसी लटकी को ना नजरे उठा के भी देखता हूँ So, hello friends, अगर आप लोग के साथ भी ऐसा कोई experience हुआ है, तो comments में हमें जरूर बताइए, and do subscribe TDM!